इस चैप्टर में हम Train timetables के बारे में स्टडी करेंगे कि ट्रेन्स को किस तरह से Schedule किया जाता है और उनको Schedule करने के लिए क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं जिन पे हमें गौर करना होता है। तो पहला पार्ट इसका ये है कि इसमें हम सबसे पहले Speed Limits के बारे में पढ़ेंगे कि train की Speed कितनी होनी चाहिए, लिमिटेशन क्या है Speed की, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो train की Speed Limit डिपेंड करती है काफ़ी सारी चीज़ों पे। पहली चीज़ तो ये है कि train का जो स्ट्रक्चर, जो Rail Rail लाइंस जो हैं उन पे भी डिपेंड करती है। लाइन का मतलब है Railway की लाइन, जो Railway ट्रैक है, तो उसमें Lay-out पे सबसे पहले डिपेंड करती है। हमने पिछले चैप्टर टू के अंदर ये पढ़ा था कि train का जो Railway ट्रैक का जो रेडियस होता है उसकी वजह से Speed पे अफेक्ट पड़ता है। अगर आपको याद हो प्रोजेक्ट वर्क वन के अंदर हमने ये यूज़ भी किए हुए हैं फॉर्मूले, इसके अंदर ये v is equals to under root R into A था, इस तरीके से इसको फिर हमने सिंप्लीफाई करके इस तरह का फॉर्मूला बना लिया था। तो इसका मतलब ये है कि जो Railway ट्रैक का जो रेडियस होगा उसकी बेसिस पे भी वेलोसिटी ऊपर नीचे होती है, तो इस रेडियस भी लिमिट कर रहा होता है Speed को। तो जो जैसे ये 97.7 किलोमीटर पर आवर जो Speed आई है इस रेडियस पे, 400 के रेडियस पे, तो इसका मतलब ये है कि इस Speed से आप ऊपर नहीं जा सकते, ये आपकी मैक्सिमम अलाउेबल Speed हो गई। इससे ऊपर आप जाओगे तो आपकी train को कंफर्ट के भी मसले आएंगे, डिरेलमेंट का भी ख़तरा है और ओवर टिल्टिंग का भी ख़तरा है। तो ये आपकी एक तरह से लिमिट हो गई। इसके अलावा स्लोप्स होते हैं, स्लोप्स की वजह से भी इशू आता है। तो ये Railway ट्रैक यानी Railway लाइन के Lay-out पे डिपेंड करती है Speed, एक चीज़ तो ये। दूसरा डिपेंड करती है Superstructure पे। Superstructure, ये इमेज आप पहले भी देख चुके हैं, ये बलास्ट से लेक से ऊपर वाला जो हिस्सा है मिला बलास्ट को मिला के वो Superstructure कहलाता है। उसमें आपके बलास्ट भी है, स्लीपर भी है, Rail पैड्स भी हैं, Rail भी है, ये सब चीज़ें इसके अंदर काउंट होती हैं Superstructure में। तो Rails किस तरीके की हैं, स्लीपर किस टाइप का है, बलास्ट फ्लेक्सिबल है या फ्लेक्सिबल नहीं है, या बलास्ट लेस Superstructure है, कंक्रीट जिसमें डली होती है, तो उसकी वजह से भी Speed पे थोड़ा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि रेजिस्टेंस होती हैं और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, उनकी वजह से, मतलब इन चीज़ों की वजह से अफेक्ट पड़ रहा होता है Speed पे।
अच्छा, तीसरी चीज़ है Infrastructure. Infrastructure जैसे ये हमारा Superstructure था, ये नीचे जो है ये Infrastructure कहलाता है, सब बलास्ट और सब ग्रेड। तो इनकी वजह से भी थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ता है, ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता, थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ता है, लेकिन के Speed जो है इस पर भी हल्का सा डिपेंड कर रही होती है, इन इस पूरे स्ट्रक्चर पे डिपेंड कर रही होती है, Superstructure और Infrastructure दोनों पे। इसके अलावा कुछ और कंस्ट्रेंट भी हैं। फॉर एग्जांपल जैसे train for example urban area से गुजर रही है, रेजिडेंशियल एरिया से गुजर रही है, तो नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से उसको उसकी Speed आपको कम करनी पड़ती है। मतलब उस Speed तेज़ Speed से गुजर सकती है, train के अंदर एक कैपेबिलिटी है कि वो उस Speed से ज़्यादा गुजर सकती है, लेकिन अगर इस तरह का कोई रेजिडेंशियल एरिया है और train अगर Speed से गुजरे तो लोग लाइफ डिस्टर्ब होती है करीब के लोगों की, तो इस वजह से train को आहिस्ता गुजारा जाता है ऐसी जगहों से ताकि इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ में कोई ज़्यादा फ़र्क ना पड़े। तो ये तो Railway ट्रैक के स्ट्रक्चर पे के हिसाब से हो गया कि Speed किस तरीके से वेरी कर रही होती है Railway ट्रैक के स्ट्रक्चर के हिसाब से। इसके अलावा और भी दूसरा एक तरी चीज़ है कि खुद train के किस train की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उन पे भी Speed उसकी ज़्यादा डिपेंड करती है। Train की जो Speed है उसकी खुद की प्रॉपर्टीज़ पे भी डिपेंड करती है। तो पहली चीज़ ये है कि उसकी भी Traction Power क्या है। Traction असल में होती है कि भाई उसकी इलेक्ट्रिकल Traction है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी से वो चल रही है, या डीजल Traction है या पेट्रोल है, तो उसकी टाइप पे डिपेंड करती है किस टाइप की Traction है, तो Speed उसके ऊपर नीचे होती है। इसके अलावा ये भी देखा जाता है कि वो उसको पुश कर रहा होगा या पुल कर रहा होगा। यानी जैसे अगर जैसे ऐसा होता है कि जैसे ये इस टाइप की चढ़ाई है, आपको चढ़ना है, तो इधर तो खैर इंजन लगा हुआ है, लेकिन इंजन ना भी हो तो कुछ इधर जैसे केबल्स लगी हुई होती हैं वो उसको पुल कर रही होती है, या नॉर्मल जैसे train अगर आपकी मूव कर रही हो तो उसमें जो इंजन जो आगे लगा होता है वो पीछे वाली वैगन्स को पुल कर रहा होता है। इस तरह का जो स्ट्रक्चर होता है इसमें ये पुश कर रहा है, ये पीछे लगा हुआ इंजन और ये उसको ऊपर की तरफ पुश कर रहा है, इस पर भी Speed डिपेंड कर रही होती है। इसके अलावा train की जो है आगे का फ्रंट कैसा है, बुलेट train का आप देखेंगे इसकी Speed ज़्यादा होती है तो उसको उसका फ्रंट जो है अलग तरीके से बनाया जाता है। तो train की जो खुद की जो कंडीशन है, उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, उसके टाइप्स हैं, उस पर भी डिपेंड करता है Traction Power जो है, और train की Braking Power पे भी डिपेंड करता है। Train की Braking Power पे ऐसे डिपेंड करता है कि फॉर एग्जांपल आपको अगर थाउजेंड के जी लेके जाना है या सॉरी train में आपके पास जो है टू हंड्रेड टन्स लेके जाना है आपको, और दूसरी train है उसके अंदर आपको फाइव हंड्रेड टन्स लेके जाना है, तो फाइव हंड्रेड टन्स वाली जो train है उसके ड्राइवर को ये कहा जाएगा कि आप थोड़ी सी आहिस्ता चलाना। इसकी वजह क्या है, इसका इसका मतलब ये नहीं है कि फाइव हंड्रेड टन्स वाली भारी है तो वो ज़्यादा तेज़ Speed से चल नहीं सकती, ऐसी वजह नहीं है, चल वो भी उसी Speed से चल सकती है जिस तरह टू हंड्रेड टेन टन्स वाली Speed से जो चल रही train वो भी।
दोनों train एक Speed से चल सकती है, लेकिन 500 टन वाली train को के ड्राइवर को बोला जाता है कि थोड़ा आहिस्ता चलाना, क्योंकि अगर आपको इनर्शियल लॉ पता हो, चैप्टर थ्री के अंदर हमने देखा था कि एक ये कम हैवी है, लाइट ऑब्जेक्ट है, ये हैवी ऑब्जेक्ट है। हैवी ऑब्जेक्ट को रोकना भी मुश्किल है, चलाना भी मुश्किल है। इस वक्त हम ये देख रहे थे कि इसको चलाना कितना मुश्किल है, लेकिन जब चल जाएगा तो उसको रोकना भी उतना ही मुश्किल होता है। यही इनर्शियल लॉ था, Newton second law of motion, कि उसको रोकना भी उसी उतना ही मुश्किल होगा। तो 500 टन वाली train को अगर उस Speed से ज़्यादा तेज़ Speed से चलाओगे तो उसको फिर ब्रेक मारने में इतनी मुश्किल होगी आपको कि उसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आपकी वेट के हिसाब से भी Speed Limit आ जाती है। ये या तो फिर 500 टन वाली जो train है उसका Braking systems बहुत ज़्यादा अच्छा हो तो शायद वो सही उस Speed से भी चल लेगी। लेकिन अगर आप ये देखें, गौर करें तो मास की वजह से, वेट की वजह से आपकी Speed Limit जो है अफेक्ट होती है। ज़्यादा वेट होगा तो आपको Speed Limit कम करनी पड़ सकती है ताकि train को रुकने में मुश्किल ना हो। तो ये वो फैक्टर्स हैं जिसकी बेसिस पे Speed Limits train की एक तरह से डिसाइड करती, डिसाइड होती है या डिपेंड करती है। लेकिन इनसे जो लिमिट्स आती हैं उनको हम अपने क्राइटेरिया में यूज़ नहीं करते, क्योंकि वो लिमिट्स हैं और अगर आप उस लिमिट तक जाओगे तो थोड़ा सा ऊपर नीचे होने पे काफ़ी एरर के चांसेस होते हैं। हम जो यूज़ करते हैं अपने एनालिसिस में और ऑपरेशंस में, वो स्टैंडर्ड यूज़ करते हैं। स्टैंडर्ड और मैक्सिमम में फ़र्क है। जैसे अभी हमने वैल्यूज़ की बात की, लिमिट्स जो थी वो मैक्सिमम थी। हम मैक्सिमम यूज़ नहीं करते, हम स्टैंडर्ड Performances यूज़ करते हैं जो कि उससे थोड़ी कम होती है और वो बताई जाती है, वो डिज़ाइन, वो डिज़ाइनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं, मैक्सिमम के हिसाब से नहीं कर रहे होते, वरना थोड़े से एरर से काफ़ी मसले मसाइल हो सकते हैं। तो स्टैंडर्ड Performances की वैल्यूज़ कितनी कम होती हैं मैक्सिमम से, तो वो आगे वाली स्लाइड्स में हम देख लेंगे। बस ये होना चाहिए, पता है कि मैक्सिमम यूज़ नहीं कर रहे होते, स्टैंडर्ड Performances हम अमूमन यूज़ कर रहे होते हैं train के अंदर, इनके ऑपरेशंस में। ये कुछ कन्वेंशनल वैल्यूज़ हैं जो कि Italy में यूज़ होती है। इस तरह के जो टेबल्स हैं ये एज अ Railway इंजीनियर हमें ही प्रोवाइड करने होते हैं ड्राइवर्स को और ऑपरेटर्स को, जो कि ऑपरेट कर रहे होते हैं साथ साथ, क्योंकि ड्राइवर्स का ताल्लुक जो है वो ड्राइवर कम्युनिकेट ऑपरेटर से कर रहा होता है, इंजीनियर से नहीं कर रहा होता। और इंजीनियर जो है वो ऑपरेटर को चीज़ें बता रहा होता है कि इस तरीके से, इस तरीके से। तो इस तरह के टेबल्स हम जनरेट करते हैं एज ए Railway इंजीनियर। तो ये एक रोम का ही एक है टेबल है, और इसमें ये है कि आप वेट और Speed का रिलेशन दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल आपको रोमा टर्मिनी से कैम्पोलियोने जाना है, तो मतलब ये बनाया Railway इंजीनियर नहीं होगा, इस तरीके से बनाया कि वेट्स ये ऊपर Speed है और ये वेट है। तो ड्राइवर को इस तरह बताया जाता है कि आपके पास अभी आपकी train में इतना वेट है। फॉर एग्जांपल रोमा टर्मिनी से कैम्पिलोनिया एक ड्राइवर जा रहा है, train लेके एक ड्राइवर जा रहा है और ये मेट्रो नहीं है, मेट्रो train नहीं है, दूसरी जो सब अर्बन को टच करती है और वो जो रीजनल ट्रेन होती हैं ये वाली train हैं। उसको बताया जाएगा कि अभी आपकी train में इतना वेट है। फॉर एग्जांपल वो बोलेगा भी thirteen hundred one thousand three hundred thirty weight है, तो one thousand three hundred thirty weight के हिसाब से वो इस टेबल में सर्च करेगा और Speed डिसाइड करेगा कि अभी वो 110 पे जा सकता है। जा वो 100 पे भी सकता है, 90 पे भी सकता है, लेकिन 110 मैक्सिमम है। इसी तरह कोई ये प्रीवेर्नो पे जा रहा है, उसको बोला जाएगा आपकी Speed, आपकी जो वेट, आपको आपकी train में जो वेट है वो 1210 है। तो इसका मतलब है कि वो देखेगा 1210 मतलब 100 की Speed से ऊपर नहीं जाना, क्योंकि 100 से वो 110 पे गया तो उसको ब्रेक मारने में बड़ी मुश्किल होगी। वो जब ब्रेक मारने लगेगा तो बड़ी देर से ब्रेक लग रहे होंगे। तो ये सब चीज़ें जो है ये एज अ ड्राइवर के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इस तरह से देखते हैं। लेकिन एज अ प्लानिंग इंजीनियर या जो Railway इंजीनियर है वो जो है इस तरीके से देखता है कि या ये जो train बनाने वाले हैं वो इस तरीके से देखते हैं कि भाई Speed क्या होगी और उस हिसाब से वेट इसको कितना बियर करना होगा, उस हिसाब से वो अपनी अपनी ट्रेन वगैरह बनाते हैं। तो सब अपने अपने हिसाब से इस टेबल्स को स्टडी करते हैं। इस इसी तरह ये एक एक्सेलरेशन वाला टेबल है, इसके अंदर भी ये है कि भाई आपकी जो अगर train ए कैटेगरी की है तो उसमें ये है कि ज़ीरो से ले मतलब Speed आप 55 तक या 65 तक लेके जानी है तो आपको इतने सेकंड इतने मिनट्स लगेंगे, यानी 30 सेकंड्स, पॉइंट फाइव मिनट मतलब 30 सेकंड्स। तो ये एक्सेलरेशन है, कितनी जल्दी आप एक्सेलरेट कर सकते हो इस Speed तक आने के लिए। और इसी तरह ये डिसेलरेशन भी है, अगर आपको डिसेलरेट करना हो तो उसके लिए आपको कितनी कितना टाइम लग सकता है। डिसेलरेशन आप देखेंगे नॉर्मली सेम है, एक्सेलरेशन चेंज हो रही ज़्यादा। ए बी सी डी जो है, ए की ए में जल्दी आप एक्सेलरेशन अपनी जल्दी अचीव कर लेते हो जो आपको Speed चाहिए होती है, बी में थोड़ा देर लगती है, डी में जैसे थ्री थ्री पॉइंट फाइव मिनट भी लग सकते हैं, सौ मिनट सौ किलोमीटर पर आवर की Speed पर पहुंचने के लिए जो एक्सेलरेशन देनी है उसमें आपको थ्री पॉइंट फाइव मिनट लग सकते हैं। तो ये ऐसे कुछ टेबल्स हैं। <clears throat> अब है ये कि वेट का जो हम अभी स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस देखेंगे कि मैक्सिमम क्या है, कितना वेट अलाउ हो सकता है और जो हमारे स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस के हिसाब से वो कितना वेट अलाउ होना चाहिए, तो वो अब हम इसमें देखेंगे।
Train का जो एम्प्टी वेट है वो तो हमें मालूम होता है शुरू से, जब train बन के आती है या जब उसको बनाया जाता है तो उसी वक्त उसका वेट हो जाता है। लेकिन उसके अंदर अब जब गुड्स डलेंगे या पैसेंजर्स आएंगे, उसका वेट निकालना वो मुश्किल काम है, क्योंकि आपको नहीं पता होता है कि कब कितने लोग चढ़े। चलो ये पता होगा टिकट के हिसाब से कौन के, कब कितने लोग चढ़े, उनका वेट, उनका, उन लोगों का वेट कितना था, कोई मोटा था, कोई पतला था, कोई छोटा था, कोई लंबा था। तो इस तरीके से आपको, आप ट्रैक नहीं कर सकते कि कितने लोग चढ़े अंदर। तो उसके लिए कुछ कन्वेंशनल वैल्यूज़ यूज़ होती हैं लोड्स की, कि अगर फर्स्ट क्लास कोच है तो उसका चार टन वेट होगा, सेकंड क्लास कोच है तो फाइव टन होगा, एनिमल्स हैं फ्री ट्रेन के अंदर तो तीन टन होगा, बड़े जानवर हैं तो छः से आठ टन होगा। तो वो डिपेंड करता है, मतलब आपको प्री कन्वेंशनल वैल्यूज़ कुछ यूज़ करनी पड़ती हैं। इन इन ये वैल्यू एग्जैक्ट नहीं होती, लेकिन हम अपने काम चलाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एग्जैक्ट वैल्यू निकालना फ़िलहाल मुमकिन नहीं है। तो इस वेट, जब ये ट्रेन्स आई, इन ट्रेन्स मतलब इन वैगन्स में वेट आ गया, ठीक है। अब आपका जो पहला वाला जो वैग, वैगन इसमें ड्राइवर बैठा हुआ है, इंजन जहाँ लगा हुआ है, वो सबको खींच रहा है। तो जब खींच रहा होता है तो एक train दूसरे, एक वैगन दूसरे वैगन से इस तरह से कनेक्ट हुई हुई होती है, तो ये कपलिंग गियर्स कहलाते हैं। तो ये सिर्फ एक टाइप नहीं है, अलग-अलग टाइप्स के होते हैं। इस तरह का भी होता है, इस तरह से भी ज्वाइन हुए हुए होते हैं। ये इसका बफर है जो इसको टकराने, मतलब आपस में टकराने नहीं देगा, रोकेगा, और ये इसको दूर जाने से रोकेगा, टेंशन वाला। जब ये दूर जाने लगी तो ये खिंच जाएगा, जब ज़रूरत से ज़्यादा करीब आने लगेगी तो इसकी वजह से रुक जाएगा, बफर की वजह से, तो आपस में टकराएंगे नहीं, क्योंकि ये करीब आने लगेंगी तो ये चीज़ रोक नहीं सकती, ये और ज़्यादा सैग बन जाएगी, यूँ हो जाएगी और लटक जाएगी यूँ करके, रोक नहीं पाएगी। रोकने के लिए फिर ये करीब आने पे ये है। और इस तरीके से आपके जो है ये कपलिंग गियर्स होते हैं, अलग-अलग होते हैं। इस तरह से भी कपलिंग गियर्स होते हैं, ये मॉडर्न है थोड़ा सा। तो इनमें स्ट्रेस क्रिएट होते हैं, तो वेट ज़्यादा होगा तो इनमें स्ट्रेसेस ज़्यादा क्रिएट होंगे, तो इनकी भी कुछ ताकत होती है। आप ये नहीं चाहोगे कि इतना ज़्यादा आप वेट डाल दो इधर। Braking वाला मसला अलग है, वो तो है ही कि ब्रेक बड़ी मुश्किल से लगते हैं, देर से लगेंगे, लेकिन ये चीज़ें भी हैं कि आपका, आपका वेट ज़्यादा होगा अगर इन जगहों पे तो इधर बहुत ज़्यादा लोड आएगा इन कपलिंग गियर्स में। जब ब्रेक पड़ेगा या एक्सेलरेट करेगा तो ज़्यादा वज़न की वजह से यहाँ वज़न ज़्यादा आएगा तो ये टूट सकते हैं। टूट गए तो फिर ये, या डिसजॉइंट हो गए तो ये train का जो वैगन है वो ट्रैक से अलग हो जाएगी, इस जिसकी वजह से एक्सीडेंट होंगे। तो इनकी लिमिट ये है कि ये 850 किलो न्यूटन तक टेंशनर्स जो है वो बर्दाश्त कर सकते हैं, और कपलिंग हुक्स जो है वो 950 किलो न्यूटन बर्दाश्त कर सकते हैं।
इससे ज़्यादा ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, मतलब इनके डिज़ाइन स्टैंडर्ड्स हैं, इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी बर्दाश्त कर ही लेंगे, लेकिन डिज़ाइनिंग स्टैंडर्ड जब ये डिज़ाइन किया है, जिस कंपनी ने ये डिज़ाइन किया होता है वो ये कहती है कि भाई ये तकरीबन 850 किलो न्यूटन तक बियर कर सकता है। टेंशनर और और वो कपलिंग हुक्स जो है, हुक्स जो है, ये जैसी हुक है, ये 950 किलो न्यूटन तक बियर कर सकते हैं, इससे ज़्यादा बियर नहीं कर सकते। तो हम ये कहते हैं कि क्योंकि हमारे जो सिस्टम है उसमें पुरानी भी वैगन्स हो जाती हैं, मतलब हर दफ़ा कोई पूरी train न्यू तो नहीं रहती, कुछ पुरानी भी होती है। तो हम ये कहते हैं कि इसमें भी स्ट्रेंथ भी इसकी लूज़ होती होगी, 650 किलो न्यूटन तक हो जाती होगी। लेकिन हम अपना ऑपरेशन 650 किलो न्यूटन को भी एज्यूम करके नहीं लेते। हम ये कहते हैं कि मतलब 260 किलो न्यूटन जो है उतना वेट डालो इधर वैगन्स के अंदर, मतलब 2.5 का सेफ्टी कोएफिशिएंट, मतलब 650 को 2.5 से डिवाइड किया तो 260 किलो न्यूटन आया। हम ये कहते हैं कि इतना वजन डालो बस 260 किलो न्यूटन, <clears throat> तो टू वही 260 किलो न्यूटन इधर इसको फेस करना पड़े बस, जबकि ये बियर एटी एट फिफ्टी तक कर सकता है या 950 तक कर सकता है, और अगर पुरानी वैगन तो 650 तक कर सकता है। लेकिन हम कहते हैं कि हम वेट इतना डालेंगे कि 260 तक इस पर लोड पड़े, तो 260 तो फिर ये आराम से बियर कर सकता है। तो ये लोड कम डालने की वजह सेफ्टी है, हम सेफ्टी प्रोवाइड कर रहे हैं। सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम जो है वेट ज़्यादा बढ़ाने बढ़ाने के चक्कर में सेफ्टी कम नहीं कर सकते। तो सेफ्टी को बनाने के लिए ये 260 किलो न्यूटन वेट हम अलाउ करते हैं एक वैगन के अंदर, ताकि इधर वज़न कम पड़े और ये डिसजॉइंट ना हो, टूटे नहीं। तो एक और जैसे एग्जांपल है कि आपका अगर स्लोप है ज़ीरो पर थाउजेंड तो 2000 टन ठीक रहेगा, ये वेट है। अच्छा, ये ये ध्यान में रखना, ये लोड है जो कि फोर्स की शक्ल में, ये वेट है टन्स की शक्ल में। तो ज़रा वेट से मिलके ही लोड बनता है, लेकिन आप नंबर्स में मत जाइएगा कि 260 किलो न्यूटन और ये 2000 कैसे हो रहा है, तो ये वेट है। तो मैक्सिमम लोड जैसे अगर वेट में हम देखें, ये लोड है फोर्स की शक्ल में, ये लोड है वेट की शक्ल में, अलग अलग यूनिट्स की शक्ल में। यूनिट्स का मसला है जिसकी वजह से वैल्यूज़ में ज़्यादा फ़र्क आ रहा है, वरना वैसे कॉन्सेप्ट में फ़र्क नहीं है कि अगर आपका हॉरिजॉन्टल सरफेस है तो वहाँ 2000 टन अलाउ होगा, और अगर आपका स्लोप 35 पर थाउजेंड हो तो आप ये देखिए कितना रिडक्शन आ रहा है स्लोप में, स्लोप की वजह से आपको अब इतना अलाउ होगा वेट, इससे ज़्यादा अलाउ नहीं कर सकते, 2000 अलाउ नहीं होगा, क्योंकि अगर चढ़ाई है तो उस train का चढ़ना मुश्किल हो जाएगा, और अगर ढलान है तो इस वेट के साथ रुकना मुश्किल हो जाएगा।
मतलब इस स्लोप के साथ या अगर स्लोप हो थर्टी फाइव पर थाउजेंड का स्लोप हो ढलान में हो, यूँ हो नीचे की तरफ, तो इसका रुकना मुश्किल है इस वेट के साथ, मतलब टू थाउजेंड वेट के साथ आपका रुकना मुश्किल हो जाएगा और चढ़ाई में चढ़ना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इस वेट को कम करके ये वेट रखो तो ये चढ़ भी सकता है थर्टी फाइव पर थाउजेंड और उतर भी सकता है थर्टी फाइव पर थाउजेंड। जीरो है, सीधा है तो टू थाउजेंड चला लो। तो ये स्लोप की वजह से जो लोड रिडक्शन है ये वो चीज़ है। <clears throat> तो अगर आप इसको देखें, ये आपकी मैक्सिमम परफॉर्मेंस है एक तरह से इसकी, और 260 न्यूटन जो है, किलो न्यूटन जो है वो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस है। तो ये थोड़ा सा फ़र्क था जो बता रहा था परफॉर्मेंस में, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस और मैक्सिमम। हम ये स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस यूज़ करेंगे ना कि मैक्सिमम, ताकि सेफ्टी हमारी रहे। <clears throat> अच्छा, ये लास्ट टॉप जो इस इस पार्ट का जो लास्ट है हमारा Braking Power. तो Braking Power जो है हम थोड़ा सा पहले भी इसी वीडियो में थोड़ा सा पढ़ चुके हैं कि Braking Power भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एक बार train चल जाए तो उसको रोकना भी एक इशू है, इसको रोका भी जाता है और उसको बड़ा ध्यान से इसको डिज़ाइन किया जाता है। तो Braking Power जो है परसेंटेज की शक्ल में हम देखते हैं, मतलब इस Braking एफर्ट को हम परसेंटेज की शक्ल में देखते हैं। तो जैसे इट आपका जो ये Braking एफर्ट है ये रेशो है brake brake mass divide by total mass. मतलब ये क्या है, जैसे इस टेबल को अगर हम देखें, ये पुरानी पुरानी है, जैसे आपकी एक train है स्टीम locomotive जो बहुत पहले वक्तों में यूज़ होता था, तो उसमें एक एक वैगन का फॉर एग्जांपल टन्स में अगर आपका जो वेट है, एक एक्सल पे जो वेट लग रहा है फॉर एग्जांपल वो 87 टन लग रहा है फॉर एग्जांपल। तो ये आपका वो मास है जो आपको रोकना है, और आप ब्रेक मार कितने पे पा रहे हो, 52 तक पे। ये 52 ये वैल्यूज़ एक्सपेरिमेंट से निकलती हैं। ये तो खैर कैलकुलेट, ये तो वेट है, ये तो कैलकुलेट होता है, ये एक्सपेरिमेंट से निकलती है वैल्यूज़ ब्रेक मास। ये Braking परफॉर्मेंस होती है और हम ये देखते हैं कि कितनी क्या उसकी परफॉर्मेंस है। तो ये ये ब्रेक मास है ना, इस 87 से बड़ा भी हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये न्यू मॉडर्न train देखो, इसमें मास टू बी ब्रेक इतना है और ब्रेक मास 67 है, मतलब इसकी Braking परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है कि ये इस इस वाले को आराम से, बहुत आराम से रोक सकती है। तो ये 67 जो है इसका जो है वो आम, इसकी परफॉर्मेंस है बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो निकलती है एक्सपेरिमेंट्स है, बार बार एक्सपेरिमेंट्स वगैरह हम करते हैं और एक्सपेरिमेंट्स की मतलब लैब में एक्सपेरिमेंट्स होते हैं इस पर और लोड डाला जाता है और उसका देखा जाता है ये कितना ब्रेक कर रही है। तो ये एक्सपेरिमेंट्स की मदद से हमें इस टाइप की वैल्यूज़ मिल जाती है और इन वैल्यूज़ को हम फिर कंपेयर करते हैं स्लोप से।
यानी अगर आपके पास फॉर एग्जांपल ये इलेक्ट्रो train है या फॉर एग्जांपल ये electro locomotive E six five six है तो हंड्रेड का मतलब ये है कि इस, इसकी Braking परफॉर्मेंस अगर हंड्रेड है और इस हंड्रेड को फिर हम स्लोप से देखेंगे जो ट्रैक्स बने हुए हैं, Railway ट्रैक्स हैं, और उधर कितना स्लोप है, स्लोप ज़्यादा है या कम है, इन दो चीज़ों को हम कंपेयर करेंगे, स्लोप्स को और इस वैल्यू को, और फिर Speed बताएंगे। क्योंकि हमें ये पता होगा कि भाई अगर एक train है जिसका ब्रेक मास की, इसकी जो Braking एफर्ट है वो फॉर एग्जांपल ये हंड्रेड है, तो ये कितने स्लोप पे सही काम कर सकती है। मतलब ये ब्रेक मास इसका जो है हंड्रेड है और वैसे टोटल मास का वन ट्वेंटी होगा, तो क्या स्लोप हो, क्या स्लोप होगा कि वो सही तरीके से वर्क कर सकेगी। जैसे यहाँ स्लोप कम अलाउ होता होगा, जैसे ये, ये जो फॉर एग्जांपल ये एटी सेवन फिफ्टी टू वाली है, इधर आप बोलोगे कि ये train जो है हाई स्लोप्स पे नहीं चढ़ सकती, ना ये उतर सकती है, क्योंकि इसमें ना Braking मास वगैरह इतना अच्छा है ही नहीं। इसके मुकाबले में ये अच्छी है, इसकी Braking परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है, ये थोड़े हाई स्लोप्स पे भी चढ़ सकती है। तो Speed Limit डिसाइड होती है इसकी बेस पे, इस मास की बेस पे और स्लोप को, इन दोनों के कंबाइन करके हम स्टडी करके Speed Limit डिसाइड कर रहे होते हैं। तो ये भी एक फैक्टर है Braking का कि ब्रेक किस तरह कर सकती है और उधर स्लोप कितना है, क्या उस स्लोप पे ये ब्रेक कर सकेगी और किस Speed से होगी तो ब्रेक कर रही होगी। तो वो एक Speed की लिमिट है, वो हमें इन दो चीज़ों की कॉम्बिनेशन से मिल जाती है। क्योंकि फॉर एग्जांपल स्लोप से आप उतर रहे हो, आपका ब्रेक मार्क्स जो है फॉर एग्जांपल 52 है, तो आपको ये कहा जाएगा कि आप स्लो ही चलाओ, स्लो स्लो ही उतरो, क्योंकि आप ज़्यादा रोक नहीं सकोगे क्योंकि स्लोप ज़्यादा है। उतर रहे हैं हम लोग, स्लोप ज़्यादा है और 52 आपका ब्रेक मास है, तो आपको ये ड्राइवर, एज अ ड्राइवर ये बोला जाएगा कि आप स्लो ही Speed से नीचे उतारो उसको, क्योंकि आपके अंदर ब्रेक पावर जो है इतनी अच्छी नहीं है। इसके मुकाबले में अगर आप इस टाइप की train है और आप उतर रहे हो अच्छे खासे स्लोप से, ढलान से उतर रहे हो और आपकी ब्रेक मास ज़्यादा अच्छा है, तो आप भले थोड़ी Speed तेज़ कर लो क्योंकि आप ब्रेक मार सकोगे आराम से। तो ये Braking Power जो है ये स्लोप से मिल के हम Speed को हम करते हैं डिसाइड। तो इस टॉपिक में हमने Speed Limits के बारे में पढ़ा, जैसे ये ब्रेक मास और स्लोप की बेस पे, और सारे हम जैसे हमने पहली स्लाइड में देखा था कि क्या क्या अलग फैक्टर्स हैं जिनकी बेस पे Speed Limit डिपेंड करती है। नेक्स्ट हम ये देखेंगे कि ड्राइविंग जो कर रहा होता है बंदा, उसके पास और क्या क्या इन्फॉर्मेशंस होती हैं Speed के अलावा और वेट के अलावा, और क्या मज़ीद इसको इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है, वो हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे।